नमस्कार, welcome to stock infuse. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग दो कंपनी को डिस्कस करने वाले हैं। दोनों ही कंपनी वायर्स एंड केबल्स का मैन्युफैक्चरिंग करती है। सबसे पहला स्टॉक है फिनोलेक्स। अब दोस्तों, हम लोग दो स्टॉक को तो डिस्कस करेंगे ही, साथ में हम लोग समझने का प्रयास करेंगे वो कौन सा सबसे अच्छा स्टॉक है जिसमें अगर हम इन्वेस्ट करते हैं तो हम सबसे अच्छा रिटर्न कमा सकते हैं, वो भी सेफ्टी के साथ। तो ओवरऑल हम लोग वायर एंड केबल इंडस्ट्री का कंपैरिजन करने वाले हैं। आज के दिन देखें तो स्टॉक में 4.50% की गिरावट देखने को मिल रही है। सबसे पहले हम लोग कंपनी के फंडामेंटल्स को समझते हैं। चलिए उससे पहले एक बार हम लोग टारगेट को देख लेते हैं। तो आज से 15 दिन पहले एसबीआई सिक्योरिटीज ने टारगेट दिया था और टारगेट कितने का था? 1086 रुपीज का टारगेट दिया गया था। और अभी के समय देखिएगा तो स्टॉक कितने पर ट्रेड कर रहा है। अभी के समय स्टॉक 1011 पर ट्रेड कर रहा है और हो सकता है स्टॉक में और भी थोड़ी सी गिरावट देखने को मिल जाए। अगर पिछले 6 मंथ के रिटर्न को देखें तो बहुत बड़ा रिटर्न कंपनी ने बनाकर दिया है 82% का। तो इतनी छोटी मोटी गिरावट बहुत ही नॉर्मल है। जब स्टॉक 6 मंथ में ऑलमोस्ट डबल हो जाता है तो 10, 15, 20% की गिरावट बहुत ही नेचुरल है दोस्तों। ऐसा तो है नहीं कि स्टॉक कंटिन्यू बेसिस में ऊपर जाता रहेगा। लेकिन सवाल यहां पर यह आ जाता है कि क्या हमें इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। दोस्तों, अगर फंडामेंटल्स वाइज देखने जाएंगे तो आपको कंपनी थोड़ी सी महंगी देखने को मिल जाएगी। 15,000 करोड़ का मार्केट कैप है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से कंपनी महंगी नजर नहीं आती है। अगर कंपनी के बुक वैल्यू को देखें 243 रुपीज का बुक वैल्यू है। डिविडेंड यील्ड को देखें 0.60% का है। आरओसीई अच्छा है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी अच्छा है, फेस वैल्यू 2 रुपीज का है। लेकिन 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 पैग रेशियो के हिसाब से देखें तो कंपनी बहुत महंगी नजर आती है। अब दोस्तों, जिनको नहीं पता है पैग रेशियो क्या होता है, पैग रेशियो का फुल फॉर्म होता है प्राइस टू ग्रोथ रेशियो। मतलब जो कंपनी को आप खरीदने के लिए प्राइस पे कर रहे हैं उसके अनुसार कंपनी कितना ग्रोथ शो करती है। अगर कंपनी का ग्रोथ अच्छा होता है तो आपका रिटर्न भी अच्छा बनता है। और प्राइस टू अर्निंग रेशियो के कंपैरिजन में प्राइस टू ग्रोथ रेशियो ज्यादा अच्छे से बताती है कि कंपनी महंगी है या सस्ती है। और प्राइस टू ग्रोथ रेशियो के हिसाब से कंपनी बिल्कुल महंगी नजर आती है। डेट को देखें, बहुत छोटा सा डेट है कंपनी के ऊपर और कैश रिजर्व कंपनी के पास अच्छा खासा है। तो ओवरऑल कंपनी डेट फ्री भी मानी जाएगी और कंपनी कैश रिच भी मानी जाएगी। तो यहां पर कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती है। अब चलिए कंपनी के सीधे सेल्स एंड प्रॉफिट के ग्रोथ को देखते हैं।
तो सेल्स का ग्रोथ आपको ठीक-ठाक देखने को मिलेगा। स्पेशली पिछले तीन साल में कंपनी का सेल्स का ग्रोथ अच्छा देखने को मिलता है। अगर प्रॉफिट के ग्रोथ को देखें तो प्रॉफिट का ग्रोथ कंपनी का बहुत ही कम नजर आता है। आगे हम लोग कंपैरिजन कर देखेंगे कि दूसरी कंपनी का प्रॉफिट का ग्रोथ कितना है। अगर रिटर्न को देखने जाएंगे तो टेन ईयर का रिटर्न तो अच्छा नजर आएगा, लेकिन फाइव ईयर का रिटर्न बहुत ही कम नजर आएगा। और पिछले एक दो तीन साल में कंपनी ने काफी अच्छा रिटर्न प्रोवाइड किया है और पिछले एक साल में तो कंपनी ने 132% का रिटर्न प्रोवाइड किया है। अब लोग क्या करते हैं, जो नए इन्वेस्टर होते हैं वो यही एक दो तीन साल का रिटर्न देखकर सोचते हैं बस कंपनी ऐसी ही है, ऐसा ही रिटर्न मिलने वाला है, और ऐसी कंपनी में इन्वेस्ट कर देते हैं बिना समझे कि कंपनी का पास्ट का ट्रैक रिकॉर्ड कैसा रहा है। अगर कंपनी के प्रॉफिट को देखने जाएंगे तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखिए लास्ट ईयर कितना निकल कर आया था, 496 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था। मतलब जो कंपनी बिजनेस करती है, कोर बिजनेस, उससे कंपनी का कितना प्रॉफिट आया है, 496 करोड़। और 198 करोड़ रुपीज का देखिएगा तो अदर प्रॉफिट है, मतलब अदर इनकम है, जो कि कंपनी के कोर बिजनेस में शामिल नहीं होता है, ये अदर इनकम है। और दोस्तों किसी भी कंपनी का जो कोर बिजनेस होता है उसी बिजनेस के बेसिस पर हमारा इन्वेस्टमेंट का डिसीजन होना चाहिए। ये जो अदर इनकम होता है इसके बेसिस पर हमारा इन्वेस्टमेंट का डिसीजन कभी भी नहीं होना चाहिए। तो कंपनी का जो कोर बिजनेस से प्रॉफिट है वो काफी कम देखने को मिलता है अगर अदर इनकम को हटा दिया जाए, तो ये एक निगेटिव पॉइंट माना जाएगा। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखने जाएंगे तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में आपको 35.92% प्रमोटर के पास है, 11.25 एफआईआई होल्ड करती है, डीआईआई 15.56% होल्ड करती है और पब्लिक के पास सबसे ज्यादा स्टेक आपको नजर आता है 37.27% का। तो ये भी एक निगेटिव पॉइंट माना जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और एंड में हम लोग समझने का प्रयास करेंगे कि आपको कौन सी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और कौन से लेवल पर करना चाहिए। उससे पहले हम लोग KEI को भी डिस्कस कर लेते हैं। आज के दिन देखें तो स्टॉक में 6.32% की गिरावट देखने को मिली है। कंपनी का रिजल्ट आउट हो चुका है और रिजल्ट मार्केट के एक्सपेक्टेशंस को मीट करता हुआ नजर नहीं आया है और इसी वजह से स्टॉक में गिरावट देखने को मिली है। कंपनी के सेल्स को देखेंगे, वाई ऑन वाई बेसिस में कंपनी का सेल्स बढ़ता हुआ नजर आया है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस में कंपनी का सेल्स गिर चुका है।
ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 10% का ही है, तो कंपनी ने अपने ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन को मेंटेन किया हुआ है। नेट प्रॉफिट को देखेंगे 104 करोड़ का प्रॉफिट पिछले साल के इसी क्वार्टर में था, जो कि अभी बढ़कर 121 करोड़ हो चुका है। लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस में देखें तो यहां पर भी आपको प्रॉफिट घटता हुआ नजर आ रहा है और इसी वजह से स्टॉक में आपको गिरावट देखने को मिल रही है, क्योंकि मार्केट एक्सपेक्ट कर रहा था कि प्रॉफिट तो बढ़ा है, सेल्स तो बढ़ा है, लेकिन जितना बढ़ा है उससे ज्यादा मार्केट इस कंपनी से एक्सपेक्टेशंस किया हुआ था। अगर कंपनी के सेल्स के ग्रोथ को देखें तो काफी अच्छा नजर आएगा, 15% का, 15% का, 12% का और लास्ट ईयर 14% का। अगर कंपनी के प्रॉफिट के ग्रोथ को देखें तो ये भी अच्छा नजर आता है, 25% के आसपास कंपनी का प्रॉफिट का ग्रोथ नजर आता है। तो फिनोलेक्स के कंपैरिजन में कंपनी का प्रॉफिट एंड सेल्स का ग्रोथ ज्यादा बेटर नजर आता है। अगर सीएजीआर रिटर्न को देखिएगा तो 10 ईयर में 78% का मल्टी बैगर रिटर्न कंपनी ने प्रोवाइड किया है। लास्ट 5 ईयर का रिटर्न 39% का है, लास्ट 3 ईयर का रिटर्न 87% का है और लास्ट ईयर कंपनी ने 81% का रिटर्न प्रोवाइड किया है। तो बहुत बड़ा मल्टी बैगर रिटर्न कंपनी ने लॉन्ग टर्म में प्रोवाइड किया है और कंपनी का ग्रोथ अभी भी देखने जाएंगे तो काफी ज्यादा अच्छा नजर आता है। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखेंगे तो 37.10% प्रमोटर के पास है। यहां देखिए एफआईआई का होल्डिंग काफी ज्यादा बड़ा है, 27.67% का। डीआईआई का भी होल्डिंग काफी ज्यादा है, 19.55% डीआईआई होल्ड करती है। और पब्लिक के पास देखें तो 15.68% का होल्डिंग आपको देखने को मिल जाएगा, जबकि हमने फिनोलेक्स केबल में देखा था पब्लिक के पास 37% का होल्डिंग नजर आया था। तो इसमें शेयर होल्डिंग पैटर्न भी ज्यादा बेटर नजर आता है, प्रॉफिट का ग्रोथ भी ज्यादा अच्छा नजर आता है, रिटर्न भी ज्यादा अच्छा नजर आता है। तो हर पैरामीटर से ये कंपनी फिनोलेक्स केबल के कंपैरिजन में बेटर नजर आती है। अब दोस्तों एक बार ओवरऑल इंडस्ट्री का हम लोग एक बार कंपैरिजन करते हैं, जिससे कि हमें ज्यादा बेटर आइडिया मिल सकेगा कि कौन सी कंपनी सबसे अच्छी है इन्वेस्टमेंट करने के लिए। अगर वायर्स एंड केबल्स के सेगमेंट में देखें तो पॉलीकैब आपको मार्केट की लीडर नजर आएगी। अगर पॉलीकैब के सेल्स के ग्रोथ को देखेंगे तो 15% का है, केईआई का 14% का है लास्ट 5 ईयर में, फिनोलेक्स का 9% का है। सेल्स का ग्रोथ हम लोग देख रहे हैं। यूनिवर्सल केबल का दें तो 13% का है, डायनेमिक केबल का देखें तो ये भी 13% का नजर आएगा। बाकी सारा जितना भी कंपनी है इसमें सबसे ज्यादा अच्छा सेल्स का ग्रोथ आपको polycab india का ही देखने को मिलता है।
अगर प्रॉफिट के ग्रोथ को देखने जाएंगे तो प्रॉफिट का ग्रोथ 27% का नजर आएगा पॉलीकैब इंडिया में। KEI का 26.97% का है, ये भी 27% के आसपास है। लेकिन फिनोलेक्स केबल्स के अगर प्रॉफिट के ग्रोथ को देखें लास्ट फाइव ईयर का, तो सिंगल डिजिट में है, सेवन परसेंट से कम कंपनी का प्रॉफिट का ग्रोथ देखने को मिलता है। यूनिवर्सल केबल का सेवन परसेंट का है, डायनेमिक केबल का थर्टी थ्री परसेंट का है और सबसे ज्यादा पारामाउंट केबल का आपको फोर्टी टू परसेंट का देखने को मिलता है। लेकिन ये सब जो कंपनी है ये काफी छोटी कंपनी है। KEI industries और पॉलीकैब काफी बड़ी कंपनी है। अगर इनमें सत्ताईस परसेंट का प्रॉफिट का ग्रोथ है तो ये काफी ज्यादा अच्छा माना जाएगा। अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन को देखें बारह परसेंट का पॉलीकैब में नजर आएगा, KEI का टेन पॉइंट थ्री सेवन परसेंट नजर आएगा, फिनोलेक्स का ट्वेल्व पॉइंट थ्री टू परसेंट नजर आएगा। और जितनी भी अदर कंपनी देखेंगे उनका आपको ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन टेन के अंदर ही देखने को मिल जाएगा। अगर पैग रेशियो के हिसाब से देखें तो पॉलीकैब का वन पॉइंट सेवन टू है, वन पॉइंट फाइव थ्री KEI का है, फिनोलेक्स का देखेंगे फोर पॉइंट फोर वन का नजर आएगा और पैग रेशियो के हिसाब से फिनोलेक्स सबसे महंगी कंपनी नजर आती है। उसके बाद यूनिवर्सल केबल का देखेंगे वन पॉइंट सेवन सिक्स का है, डायनेमिक केबल थोड़ी सी सस्ती नजर आएगी जीरो पॉइंट नाइन टू का है, पारामाउंट का जीरो पॉइंट फोर सिक्स का है। तो पैग रेशियो के हिसाब से भी अगर देखने जाएंगे तो तीनों बड़ी कंपनी में आपको पॉलीकैब और KEI ज्यादा बेटर वैल्यूएशन पर देखने को मिल जाएगी। अब दोस्तों अगर लास्ट वन ईयर के रिटर्न का कंपैरिजन करेंगे तो सबसे ज्यादा रिटर्न आपको डायनेमिक केबल में देखने को मिल जाएगा वन नाइंटी फोर परसेंट का, उसके बाद फिनोलेक्स केबल्स में मिलेगा, उसके बाद पॉलीकैब में मिलेगा और सबसे कम KEI में मिलेगा। अब ये कम नहीं है दोस्तों, एक साल में पचहत्तर परसेंट का रिटर्न बिल्कुल भी कम माना नहीं जाएगा, लेकिन इससे ज्यादा बेटर रिटर्न अदर कंपनी में देखने को मिलता है क्योंकि KEI का स्टॉक अभी ऊपर से गिरा भी है, इसी वजह से रिटर्न थोड़ा कम नजर आ रहा है। अगर लास्ट फाइव ईयर के रिटर्न को देखने जाएंगे तो पॉलीकैब का रिटर्न देखिए सिक्स ट्वेंटी परसेंट का है, KEI का फोर ट्वेंटी फोर परसेंट का रिटर्न है, फिनोलेक्स का रिटर्न मात्र सिक्सटी थ्री परसेंट का देखने को मिलता है। डायनेमिक केबल का रिटर्न देखेंगे थाउजेंड नाइंटी फोर परसेंट का रिटर्न है, सबसे ज्यादा रिटर्न डायनेमिक केबल ने बनाकर दिया है। छोटी कंपनी है, ज्यादा रिस्क होता है, अगर छोटी कंपनी में प्रॉफिट का ग्रोथ अच्छा होता है तो काफी बड़ा रिटर्न बनाकर देने की क्षमता रखती है।
लेकिन अगर आप सेफ्टी के साथ रिटर्न कमाना चाहते हैं, मार्केट लीडर कंपनी के साथ जाना चाहते हैं, तो पॉलीकैब का रिटर्न भी कहीं से कम नजर नहीं आएगा। पांच साल में अगर कंपनी आपके पैसे को सात गुना बनाकर दे रही है तो इसको मल्टी बैगर रिटर्न ही माना जाएगा। तो आपने देखा फिनोलेक्स केबल प्रॉफिट के ग्रोथ के हिसाब से सबसे कमजोर नजर आती है, रिटर्न के मामले में सबसे कमजोर नजर आती है और वैल्यूएशन के हिसाब से सबसे महंगी नजर आती है। और अदर कंपनी में देखें तो आपको वैल्यूएशन थोड़ा सा सही देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं कि इनमें से कौन सी कंपनी में आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। दोस्तों, अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हैं तो आपको पता होगा मैंने पॉलीकैब के ऊपर कई बार डिस्कस किया था और मैंने बताया था वायर्स एंड केबल्स में अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो सबसे अच्छी कंपनी पॉलीकैब ही देखने को मिलती है। और अभी के समय देखेंगे तो जब मैंने डिस्कस किया था, कई बार डिस्कस किया था पॉलीकैब को best stocks to buy now में डिस्कस किया था, कई बार इसका कंपैरिजन KEI के साथ भी किया था और हैवल्स के साथ भी किया था, क्योंकि पॉलीकैब का बिजनेस सिर्फ वायर्स एंड केबल्स का नहीं है, कंपनी धीरे धीरे FMEG के बिजनेस में भी उतरते जा रही है। और जब से डिस्कस किया है तब से कंपनी ने 100% से भी ज्यादा रिटर्न बनाकर दिया है। हमने 2250 के ऊपर डिस्कस किया था, 2400 के ऊपर डिस्कस किया था, 2700 के आसपास डिस्कस किया था, 3000 रुपीज के आसपास डिस्कस किया था और एक दो बार डिस्कस नहीं किया था, कई कई बार डिस्कस किया था और बताया था ये कंपनी मिड कैप सेगमेंट में इन्वेस्टमेंट करने के लिए सबसे अच्छी कंपनी है, रिस्क फ्री कंपनी है और आगे चलकर कंपनी बड़ी कंपनी बन सकती है और आपका रिटर्न भी बड़ा बन सकता है। लेकिन अभी के समय देखें तो पॉलीकैब में किसी भी प्रकार का डिस्काउंट देखने को नहीं मिलता है। अभी अगर इन्वेस्टमेंट करने का मौका देखिएगा तो KEI में आपको इन्वेस्टमेंट करने का मौका देखना चाहिए। अगर कंपनी आपको 2100 पर मिलती है तो आपको पहला इंस्टॉलमेंट लगाना है, उसके बाद अगर आपको 2000 रुपीज पर मिलता है तो आपको नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट लगाना है। दो तीन इंस्टॉलमेंट में इन्वेस्टमेंट करिएगा। अभी कंपनी का रिजल्ट मार्केट के एक्सपेक्टेशन से बेटर नहीं आया है तो स्टॉक गिरा है, लेकिन हो सकता है नेक्स्ट क्वार्टर में कंपनी का रिजल्ट अच्छा है और स्टॉक बिल्कुल रॉकेट बन जाए। अभी स्टॉक में गिरावट है तो इन्वेस्टमेंट करने का मौका देखिए। अगेन रिमाइंड कराना चाहूंगा, इस वीडियो में बताई गई सारी बातें सिर्फ एजुकेशन और इंफॉर्मेशन पर्पस के लिए है। मैं कोई SEBI registered एनालिस्ट या फिर फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूं, तो मेरे बात को सुनकर ना आपको इन्वेस्टमेंट करना है ना ही किसी स्टॉक को सेल करना है। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। रेगुलर अपडेट्स के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और इंफॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।